Good morning students. Welcome in online classes which are given by Saint Angels Public School. Class third, subject Hindi, chapter four, VERSHA RANI, जो कि एक कविता पर आधारित है। स्टूडेंट्स, बारिश का मौसम बड़ा ही सुहावना होता है। बारिश सभी को बहुत अच्छी लगती है। बारिश से गर्मी भी दूर होती है और बारिश होने पर बच्चे, बड़े, पशु, पक्षी सभी प्रसन्न हो जाते हैं। आइए स्टूडेंट्स, शुरुआत करते हैं कविता की। रिमझिम रिमझिम बरसा पानी, देखो आ गई VERSHA RANI। काले काले बादल गरजे, बादलों की गरजना अर्थात बादलों की आवाज। झम झमाझम जमकर बरसे, जमकर का अर्थ होता है खूब, अर्थात जब बारिश आती है तो रिमझिम रिमझिम पानी बरसता है और काले काले बादल आसमान में घनघोर गरजना करने लगते हैं और जमकर बरसते भी हैं। चमचम बिजली चमक रही है, चारों ओर हरियाली है, छम छम बूंदें बरस रही हैं, घनघोर घटा मतवाली है। घनघोर घटा का अर्थ होता है काले काले बादल, अर्थात जब बारिश होती है तो आसमान में काले काले बादल छा जाते हैं और घनघोर गरजना करने लगते हैं। तब बिजली भी चमकती है आसमान में और बारिश होने पर चारों तरफ हरियाली ही हरियाली छा जाती है और मौसम बहुत ही सुहावना हो जाता है। भर गए सारे ताल तलैया, तलैया का अर्थ होता है पानी के छोटे तालाब। भर गए सारे ताल तलैया, मेंढक गीत सुनाते हैं, सौंधी मिट्टी महक रही है। सौंधी का अर्थ होता है सुगंधित। पेड़ खड़े मुस्काते हैं, अर्थात जब बारिश होती है तब पानी के छोटे छोटे तालाब भी पानी से भर जाते हैं और मेंढक भी अपनी टर टर की आवाज़ में गीत सुनाने लगते हैं। और जब बारिश होती है तो मिट्टी गीली हो जाती है, जिसमें से बहुत ही सुगंधित सी खुशबू आने लगती है। और बारिश होने पर पेड़ भी खड़े खड़े मुस्काते हैं, लहराते हैं।
मैं भी आऊँ, तुम भी आओ, बारिश में सब खूब नहाओ, कागज़ की सब नाव बनाओ, मिलकर पानी में तैराओ। अर्थात मैं भी आऊँ और तुम भी आओ, बारिश में हम सब मिलकर खूब नहाएं, कागज़ की सब नाव बनाएं और मिलकर उसको पानी में तैराएं।